Bollywood में अपने अभिनय से सभी को गुदगुदाने वाले अभिनेता Satish Kaushik अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे पड़ाव से गुजरे, जिसे जानने के बाद आपकी रूह कांप जाएगी। महज दो साल का इनका लड़का चुटकियों में इनकी आंखों से गायब हो गया। इस घटना ने Satish Kaushik को ऐसा सदमे में डाला कि वो सालों तक इस सदमे से नहीं निकल पाए। Bollywood के दिग्गज अभिनेता Satish Kaushik ने अपने अभिनय का जलवा बिखेर कर Bollywood इंडस्ट्री पर राज किया। Satish Kaushik ने साल उन्नीस सौ पिचासी में शशि कौशिक से शादी रचाई। शादी के नौ साल बाद Satish Kaushik के घर खुशियों ने दस्तक दी। साल उन्नीस सौ चौरानवे में उनके घर एक बेटे ने जन्म लिया। शादी के इतने साल बाद घर में संतान के आने से Satish Kaushik और उनकी वाइफ बहुत खुश थी, लेकिन महज जन्म के दो साल बाद ही उनके बेटे सानू का निधन हो गया। दो साल की संतान ने सतीश के हाथों में अपना दम तोड़ दिया। इस घटना ने Satish Kaushik और उनकी पत्नी को झकझोर करके रख दिया। Satish Kaushik को ऐसा लगा मानो जैसे उनकी खुशियों का किसी ने गला ही घोट दिया हो। उम्र बढ़ती गई पर Satish Kaushik पिता नहीं बन पाए, लेकिन 16 साल बाद फिर से Satish Kaushik के घर चमत्कार हो गया। साल 2012 में सैरोगेसी के जरिए उनकी बेटी का जन्म हुआ। उस समय सतीश सत्तावन साल के हो गए थे। इस उम्र में भी पिता बनकर Satish Kaushik बहुत खुश थे। वो अपनी बेटी वंशिका पर जान छिड़कते थे। वंशिका अभी सिर्फ 12 साल की ही है और अब Satish Kaushik अपनी बेटी को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए हैं। वंशिका अभी बहुत छोटी है और अभी उसका रो रो कर बहुत बुरा हाल हो गया है। बार बार वो अपनी जुबान से पापा पुकार रही है। अफसोस, जिस बेटी के लिए सतीश जिंदगी जी रहे थे, आज उसी नन्ही परी को छोड़कर वो चले गए। 12 साल की लड़की बिना पापा के कैसे रहेगी, ये सोचकर कलेजा फट जाता है।